जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का gskipathshala में। दोस्तों ये UPPSC RO ARO Re-exam के लिए सीरीज है, ये बेसिकली Pre Booster Series है ये, ठीक है। इसका ये सत्रहवां वीडियो है। इसके पहले सोलह वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है पूरा, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए। बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिक करवाए हैं। बेसिकली मैं इसमें टॉपिक से टॉपिक से रिलेटेड कुछ जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं वो बताता हूँ, क्वेश्चन के माध्यम से, करंट अफेयर्स, स्टैटिक पोर्शन सारे ही इसमें मैं कवर कर रहा हूँ, ठीक है। इसको देखिए, आपको निश्चित तौर पर लाभ होगा। इसका जो उद्देश्य यही है कि आपको हंड्रेड प्लस क्वेश्चन जो है वो आपका पीसीएस प्री में सही हो और RO ARO में भी आप एट्टी फाइव प्लस क्वेश्चन आप सही करके आएँ, ठीक। तो ये इसका उद्देश्य है। देखिए आपको पता है कि RO ARO और पीसीएस का एग्ज़ाम का डेट जो है वो आयोग ने फिक्स कर दिया, नोटिफिकेशन निकाल दिया है। पीसीएस का जो एग्ज़ाम होगा वो दो शिफ्ट में होगा, आपको मालूम है। सात और आठ दिसंबर को ये एग्ज़ाम होगा। आपके पास आज आ, मतलब मान के चलिए कि तीस दिन से कम समय बचा हुआ है, क्योंकि दो चार दिन इधर उधर आने जाने और इधर उधर, तो तीस दिन से कम समय में बचा हुआ है। तो रिवीजन आप करते रहिए, टेस्ट लगाइए, रिवीजन करिए, बस यही करिए काम, ठीक है। ये मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम सात और आठ को होगा ही होगा, ठीक। फिर जो RO ARO Re-exam है उसकी भी डेट दे दिया है बाईस और तेईस दिसंबर, तो ये भी आप फिक्स मानिए, ठीक है। इसमें भी आप आ, ये जो जीएस पढ़ेंगे, जीएस जो भी है वो आपका वहाँ भी काम आएगा, यहाँ भी काम आएगा। थोड़ा सा जो csat में आपका पोर्शन है यहाँ पे, वही आपको वहाँ पे भी फ़ायदा करेगा, ठीक है। जो RO ARO वाला पेपर आता है उसमें रीजनिंग और ये सारी चीज़ें होती हैं, तो ये दोनों चीज़ आपको काम करेंगी। दोनों चीज़ बैलेंस बना के चलिए। csat में आपको थोड़ा बेहतर करना है, हिंदी वगैरह पढ़ते रहिए। हिंदी मैंने बहुत सारे क्लासेज और ये सारी करवा रखी हैं, ठीक है, उसको देख लीजिए, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, देख लीजिए। और जो भी आपके सोर्स हों, बुक्स हों, नोट्स हों, उनसे आप रिवीजन करते रहिए। csat को हल्के में मत लीजिए। नॉर्मलाइजेशन वाला प्रोसेस लागू हो रहा है, उसमें क्या होगा, कैसे होगा, तो इसलिए थोड़ा सा आप ये मान के चलिए कि थोड़ा ऊपर रहिए। अभी तक क्या होता था कि अगर आपने चौंतीस क्वेश्चन सही कर दिए हैं तो भी आप सोचते थे कि मैं सेफ़ हूँ, लेकिन ये मान के चलिए कि कम से कम चालीस प्लस क्वेश्चन आप csat में भी सही करिए, तभी थोड़ा सा उम्मीद बनाइएगा। अदरवाइज़ नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा, क्या होगा, पता नहीं। और यह हो सकता है कि csat में नॉर्मलाइजेशन ना भी हो, ठीक, तो पता नहीं जो भी होगा। आयोग ने तो खैर दे दिया है जो भी है फार्मूला वगैरह, वो मैंने सारे नोटिफिकेशन जो है वो ग्रुप पे भेजे हुए हैं, देख लीजिएगा आपने अगर नहीं देखा है तो। अभी तक तो वैसे कोई बचा नहीं होगा जिसको पता नहीं होगा, तो ये याद रखिए। अभी आपको डेट मिल गई है भैया, ठीक है, तैयारी करिए। सात और आठ दिसंबर पीसीएस और RO ARO आपका बाईस और तेईस दिसंबर, ये आप मान के चलिए, ठीक है, सत्य यही है। बाकी क्या होगा आगे भविष्य में, क्या होगा, कैसे होगा, ठीक है। छात्र जितने भी हैं, छात्र नेता और जो भी हैं, छात्र भी सभी इस उम्मीद में नहीं थे, सभी को लग रहा था कि एक ही शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा, लेकिन अब आयोग ने तो दे दिया नोटिस, तो अब आप पढ़ाई भी करते रहिए, जो भी करना है लेकिन पढ़ाई भी करते रहिए। चलिए शुरू करते हैं इसको, ठीक है। देखिए इस वीडियो को शुरू किया जाए विदाउट एनी डिले। देखिए आज का जो वीडियो है ये बेसिकली ये आपको करंट अफेयर्स के पंद्रह बीस क्वेश्चन कराया जाएगा इसमें, और ये जो करंट वाले जो क्वेश्चंस हैं ये आपके जो आई दृष्टि आई थी उसी का ये मतलब करंट अफेयर्स है, उसी से रिलेटेड प्रश्न है। तो बीस प्रश्न हैं लगभग इसमें, इसको आप देखिए, इसके और भी पार्ट में लेकर आऊँगा, ठीक है। तो देखिए पहला प्रश्न देखते हैं हम, इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में, ठीक है। आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करवा रहे हैं। राज्य खाद्य सूचकांक सुरक्षा सूचकांक दो हज़ार तेईस चौबीस में प्रथम चार स्थान पे कौन से प्रदेश है, उनका सही क्रम बताना है आपको। तो ये देखिए ये केरल है, तमिलनाडु है, जम्मू कश्मीर, इसका याद रखिएगा ये क्रम, ठीक है। हाल ही में केंद्र सरकार ने अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर का क्या नाम बदल दिया भैया? इसका नाम बदल दिया तो रख दिया ये श्री विजयनगर, ठीक है, ये है सॉरी विजयपुरम, ठीक है, श्री विजयपुरम इसका नाम रख दिया। याद देखिए इसमें कन्फ्यूज़न वाला दिया हुआ है, ये आपको विजयनगर भी दे दिया है, विजयपुरम भी दे दिया है, ये तो चलो अलग ही हो गया, लेकिन ये याद रखिएगा श्री विजयपुरम, ठीक है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सूरत गुजरात में शुरू किया जल संचय जन भागीदारी पहल, ये किस अभियान से जुड़ा हुआ है? तो ये बेसिकली जल शक्ति अभियान से जुड़ा हुआ है, जल संरक्षण के लिए ये प्रयास है, ये अभियान है, ठीक है। जल संरक्षण बहुत ज़रूरी है भैया, अगर जल है तो कल है, ये जो वाक्य है ना उसको याद रखिए। जल आप अपने स्तर पर बचाइए, ठीक है, किसी भी तरीके से जल संरक्षण, अगर आप जल बचा रहे हैं कहीं से भी कैसे भी, तो वो आप बहुत बड़ा योगदान दे रहे हैं, ठीक। तो अपने स्तर पर बचाइए, व्यक्तिगत स्तर पर। सरकारें तो प्रयास कर ही रही हैं, जो भी सरकार है, शासन प्रशासन और ये, लेकिन व्यक्तिगत तौर पर भी आपको ये सोचना होगा कि जहाँ पर भी आपको जल का जो है वो अति दोहन या इस तरीके की चीज़ें दिखें, फालतू का कोई यूज़ कर रहा है या इस तरीके, तो उसको थोड़ा सा समझाइए कि भाई इसको थोड़ा सही ढंग से यूज़ करिए, नहीं तो ये आगे भविष्य में बहुत बुरी स्थिति आने वाली है। चलिए, अठारहवीं लोकसभा में तिरपन पाँच सौ तिरालीस सीटों पर कितनी महिलाओं का चयन हुआ है, यानी कि कितनी चुनी गई हैं ये, तो ये याद रखिएगा चौहत्तर महिलाएं हैं बेसिकली। जो ये तो अठारहवीं हो गई, सत्रहवीं में याद रखिएगा सत्रहवीं में भी अठहत्तर थी, ठीक है। तो ये कुल जो परसेंटेज अगर देखोगे आप तो लगभग इतना परसेंट बन रहा है टोटल, तो ये याद रखिएगा चौहत्तर है, पिछली बार से कम हो गई, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा, ये आपका मेंस में भी काम आएगा, ये ये पॉइंट जो है याद रखिएगा। मेंस में कहीं भी आप महिला सशक्तिकरण पर या उनकी भागीदारी पर कहीं पे कुछ लिख रहे हैं तो आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। हाल ही में विश्व में पहली वैदिक घड़ी डिजाइन घड़ी जो है वो उज्जैन में स्थापित की गई। तो पहली बात तो ये याद रखिएगा कहाँ स्थापित की गई, तो उज्जैन में, और इसका नाम क्या है तो ये विक्रमादित्य, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। आपदा जोखिम प्रबंधन के लिए जो बीमा समाधान को कार्यान्वयन करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है, तो ये नागालैंड बना है, याद रखिएगा। पहला राज्य है तो याद रखिएगा, पहला मैंने बताया जहाँ शब्द लग जाए पहला शब्द वो महत्वपूर्ण हो जाता है।
ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन तीन नए आपराधिक कानून को सुचारू क्रियान्वयन करने के लिए, सुनिश्चित करने के लिए शुरू किए गए हैं? तो ये ई साक्षी, ई समन और ई न्याय सेतु। अब पूछा है इनमें से कौन सा नहीं है वो, तो ये ई एफ आई आर नहीं है, यानी कि इसका जो करेक्ट आंसर होगा ई एफ आई आर, बाकी हैं सब, ठीक है। देश के पहले स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये संबलपुर उड़ीसा में किया गया है, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है, इस तरीके से पूछा भी है पहले भी, अभी भी पूछ सकता है। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, चयन करना है इसमें। तो नाइन्थ जो रायसीन, रायसीना डायलॉग है ये 2024 का आयोजन भोपाल में किया गया, ठीक है, ये ठीक है। और नाइन्थ जो रायसीना डायलॉग 2024 का जो विषय था वो है चतुरंगा संघर्ष प्रतियोगिता और ये सहयोग निर्माण, ठीक है। ये तो ये दूसरा वाला तो सही है, लेकिन पहला जो है ये भोपाल में नहीं आयोजित हुआ, ठीक है, दिल्ली में, ये हमेशा ही दिल्ली में आयोजित होता है, तो याद रखिएगा इस चीज़ को। तो ये पहला गलत है, दूसरा सही है, केवल दो वाला कथन सही है। गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे ये निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर गुजरेगा? तो याद रखिएगा किस राज्य से होकर नहीं गुजरेगा। प्रश्न को ढंग से पढ़िएगा भैया, ठीक है, मैं बार बार ये चीज़ बोलता हूँ कि एग्जाम में भी प्रश्न को ढंग से पढ़िएगा और है नहीं है ये जरूर ध्यान दीजिएगा। तो ये इसमें झारखंड जो है नहीं, यहाँ से नहीं गुजरेगा ये वाला एक्सप्रेस, ये लगभग 519 किलोमीटर है ये, ठीक है, इसका वो भी याद रखना, ठीक। और उत्तर प्रदेश है, बिहार है, पश्चिम बंगाल है। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने पुणे हवाई अड्डे का नाम बदलकर किस संत के नाम पर रखा है? तो ये तुकाराम के नाम पे, याद रखिएगा। जून 2024 में निम्नलिखित में से किस केंद्र या राज्य शासित प्रदेश में उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम के तहत पूर्ण कार्यात्मक साक्षरता हासिल की है? तो ये याद रखिएगा उल्लास कार्यक्रम है ये, कौन हासिल किया है किसने? तो ये लद्दाख ने किया है, ठीक, ये महत्वपूर्ण है, पूछ सकता है। और ये भी पूछ सकता है कि उल्लास जो कार्यक्रम है वो किससे संबंधित है? तो वो साक्षरता कार्यक्रम है वो। विश्व का पहला ओम आकार का जो मंदिर स्थापित किया गया है उस वो मतलब कहाँ किया जा रहा है, निर्मित किया जा रहा है? तो ये ओम आकार का मंदिर जो है ये राजस्थान में इसका निर्माण किया जा रहा है, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। किस राज्य की पुलिस ने digital platform Trinetra app 2.0 launch किया है? तो ये उत्तर प्रदेश सरकार का ये, ये है ऐप है, ये याद रखिएगा त्रिनेत्र, ठीक, तो ये याद रखिएगा। पुलिस द्वारा लॉन्च किया गया, तो बेसिकली आप इसको ऐड कर सकते हैं, आप अपना जो जी एस सिक्स वाला या फाइव वाला जो पोर्शन है जहाँ पे वो सुरक्षा और ये सब है वहाँ पे इसको ऐड कर सकते हैं, त्रिनेत्र टू पॉइंट ओ ऐप, ठीक है, यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा उत्तर प्रदेश स्पेशल में। वर्ष 2024 की टाइम पत्रिका की एआई क्षेत्र के विश्व के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय सम्मिलित नहीं है? यानी कि ये टाइम्स ने जारी किया है 100 लोगों की सूची, उनमें से कुछ भारतीय भी हैं। कौन कौन से लोग हैं? तो वैष्णव, अश्विनी वैष्णव हैं, ये केंद्रीय मंत्री हैं, अनिल कपूर हैं, ठीक है, अभिनेता, नंदन नीलेकणी ये भी हैं। तो इसमें जो नाम नहीं है वो है निर्मला सीतारमण का नाम इसमें नहीं है, और वही चीज़ में पूछा हुआ है, तो ये याद रखिएगा। कई बार आप प्रश्न ढंग से नहीं पढ़ते हैं, आपने देखा, आपको याद आया था कि ये तीन लोग हैं, ये पहला मारा और ब्लैक किया चले गए, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक, इसीलिए बोलता है मैं जब भी बताता हूँ ये चीज़ ज़रूर बोलता हूँ कि आप प्रश्नों को सही से पढ़िए। एक या दो प्रश्न एवरेज, एक दो प्रश्न आप गलत कर देते हैं, क्यों? क्योंकि आपने सही से प्रश्न को पढ़ा ही नहीं। ठीक, सही से पढ़ते तो शायद कि आपको वो प्रश्न कर ले जाते। देखिए, निम्नलिखित में से सही कथन चयन करना है। यहाँ पे पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस परेड के लिए सर्वश्रेष्ठ झांकी का जो अवार्ड है वो उड़ीसा को मिला है, बिल्कुल सही है एकदम कथन, ये एकदम बिल्कुल राइट है। उड़ीसा की जो झांकी है उसका जो विषय था, थीम क्या थी? विकसित भारत में सर्वोदय नहीं थी, ठीक है, विकसित भारत में महिला सशक्तिकरण, महिला सशक्तिकरण उस पर ये आधारित थी। तो ये केवल एक कथन सही है, दूसरा वाला गलत है। हाल ही में चर्चा में रहा भारत सरकार का ऑपरेशन सद्भाव, ये किससे संबंधित है ऑपरेशन सद्भाव? तो ये याद रखना, ये यागी तूफान से ये संबंधित रहा है। यागी से जो प्रभावित देश रहे ना, उनको भारत ने जो मानवीय सहायता है वो भेजी थी, तो उस ऑपरेशन का नाम रखा था ये ऑपरेशन सद्भाव। याद रखिएगा, इस तरीके का जो मैचिंग में है प्रश्न, वो लिस्टिंग वाला प्रश्न दे देता है आपको, एक तरफ ऑपरेशन दे देगा और एक तरफ कंट्रीज़ के नाम या किससे संबंधित थे वो, तो ये ध्यान रखिएगा। बहुत सारे ऑपरेशन हुए हैं, ऑपरेशन हैती, ऑपरेशन सद्भाव, ठीक है, ऑपरेशन गंगा, ऑपरेशन फला फला, दुनिया भर के ऑपरेशन हैं, तो ये याद रखिएगा। जो अभी करंट में है एटलीस्ट उनको याद रखिएगा। तो ये यागी, ये आया कहाँ था यागी तूफान? ये आया था आपका इधर वियतनाम, लाओस और म्यांमार, ये वाला एरिया, ठीक है, तो ये इधर याद रखिएगा। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय सौर महोत्सव 2024 का आयोजन आपका ये नई दिल्ली में किया गया, ठीक है। तो ये इतने ही प्रश्न हैं आज। ये नंबरिंग ऊपर नीचे अप डाउन हो गई है। इसका, इसकी जो पीडीएफ है मैं आपको यहाँ पे ग्रुप में भेज दूंगा, ठीक, ग्रुप की लिंक दी हुई है, ज्वाइन कर लीजिएगा उसको। बाकी जितने भी मैंने और जो प्लेलिस्ट बनाई हुई है, जाइए आप उसको देखिए, रिवीजन करिए उसको, देखिए रिवीजन करिए, जो नए फैक्ट्स मिले, नई चीज़ें मिले, वो आप उनको रट डालिए, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें मैंने कराई हैं, आप एक बार विजिट कीजिए इस पर। बहुत सारे प्लेलिस्ट मैं इसमें आपको दे भी देता हूँ, लेकिन उससे ज़्यादा वो उसकी एक लिमिट होती है कि पाँच छः ही दे पाता हूँ, तो उनको एटलीस्ट ज़रूर देख लिया करिए, ठीक है। चलिए आप लोग इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, तो मैं जो है उसको इसको और बेहतर तरीके से लेकर आऊँगा, ठीक है। और अभी थोड़ा रिवीजन तेज़ कर दीजिए आप लोग। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।